नमस्कार, स्वागत है आपका Samachar Express में। मैं आपके साथ नेहा वर्मा। तीन कृषि अध्यादेशों को लेकर हरियाणा में सियासत काफी गर्मा गई है। किसान संगठन सहित विपक्ष इसको लेकर सरकार के खिलाफ उग्र बने हुए हैं। वहीं सरकार भी इस मसले को शांत करवाने में लगी हुई है। इसी बीच अपने बयानों से सुर्खियों में रहने वाले हरियाणा के गृह मंत्री अनिल विज ने आज फिर नया बयान देकर पूरे विपक्ष को राक्षस कह डाला। विज ने केजरीवाल सहित पूरे विपक्ष की तुलना उन राक्षसों से कर दी जो पुराने समय में महर्षियों के यज्ञ में हड्डियां डाल देते थे। दरअसल दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने ट्वीट करके आरोप लगाया कि केंद्र सरकार ने तीनों अध्यादेशों के तहत किसानों को बड़ी कंपनियों के हाथों शोषण के लिए छोड़ दिया है। इसके साथ उन्होंने ट्वीट में गैर भाजपा पार्टियों को एक साथ राज्यसभा में इसका विरोध करने का भी आह्वान किया। केजरीवाल के इस ट्वीट पर हरियाणा के गृह मंत्री अनिल विज ने उन्हें आड़े हाथों लिया। उन्होंने कहा कि केजरीवाल का काम देश में आग लगाना है। विज ने चैलेंज किया है कि केजरीवाल बताए कि विधेयक की कौन सी धारा में इसे किसी मल्टीनेशनल कंपनी को बेचा गया है। विज ने केजरीवाल और पूरे विपक्ष को घेरते हुए कहा कि जब भी देश में कोई अच्छा काम होता है तो ये उनमें विघ्न डालने का काम करते हैं। जैसा पहले महर्षियों के यज्ञ में राक्षस उसमें आकर हड्डियां डाल देते थे और यह वही राक्षस है। उन्होंने कहा कि लेकिन हिंदुस्तान का किसान सब समझता है और वह यह सब समझ सकता है कि इस विधेयक से उस पर लगे सभी बंधन आजाद कर दिए गए हैं। वह कभी भी अपनी फसल बेचे, कहीं भी बेचे। विज ने कहा, कांग्रेस एक नंबर की धोखेबाज पार्टी है। उन्होंने अपने घोषणा पत्र में ये विधेयक लाने की बात कही थी, लेकिन नहीं लाए। अब हम ले आए तो यह शोर मचा रहे हैं। इसके साथ ही गृह मंत्री अनिल विज ने सुखबीर बादल के उस बयान पर भी प्रतिक्रिया दी, जिसमें सुखबीर बादल ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का सिर्फ एक ट्वीट इस मामले को खत्म नहीं कर सकता, वह किसानों की आवाज उठाते रहेंगे। विज ने कहा कि बादलों की अपनी राजनीति है, लेकिन वह यह बताएं कि जिस दिन यह विधेयक जारी हुआ उस दिन उन्होंने त्याग पत्र क्यों नहीं दिया। आज लोकसभा में प्रस्तुत किया गया तब वह ऐसा कर रहे हैं, जबकि बिल में कोई बदलाव नहीं हुआ। वहीं हरियाणा के पूर्व प्रधानमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा द्वारा विधानसभा का विशेष सत्र बुलाने पर विज ने जवाब दिया।
विज ने कहा कि हुड्डा ना समझ आदमी है, अभी विधानसभा एडजर्न नहीं हुई, स्थगित हुई है, अभी हम सेशन में हैं जो कभी भी बुलाया जा सकता है। विज ने आरोप लगाया है कि हुड्डा साहब वैसे तो सेशन बुलाने की बात करते हैं, लेकिन सत्र से उठकर भाग जाते हैं और वहां से बात नहीं करते, ना कभी लोगों के मुद्दे उठाते हैं। वहां इन्हें बोलना नहीं आता और इनका गला चौक जाता है। ये केवल लोगों को भड़काने का काम करते हैं क्योंकि ये लोगों के हक में नहीं है। अगर ये लोगों के हक में होते तो आजादी के 70 साल बाद भी किसानों की हालत यह नहीं होती। आज 70 साल बाद किसी सरकार ने किसानों को उनका हक दिया है। देखिए अनिल विज ने क्या कुछ कहा।
केजरीवाल का काम है देश में आग लगाना। केजरीवाल बताएं तो सही, विधायक की धारा दर धारा पढ़कर बताएं कौन सी धारा में इसको मल्टीनेशनल कंपनियों के हाथों बेचने का कोई प्रावधान किया गया है। केजरीवाल एंड पार्टी या अर्बन नक्सलाइट्स या कांग्रेस के लोग, विपक्ष, ये जब भी देश में कोई अच्छा काम होता है तो ये उसमें विघ्न डालना चाहते हैं। हुड्डा ना समझ आदमी है। विधानसभा अभी एडजॉर्न नहीं हुई हुई, साइन डाई हुई है। वी आर इन सेशन और कभी भी वो सेशन बुलाया जाना है, सबको पता है। अब हुड्डा साहब वैसे तो कह देते हैं विशेष सत्र बुलाओ मैं उसमें बात करूंगा, और जब सत्र बुलाते हैं तो वहां से उठ के भाग जाते हैं, वहां ये बात नहीं करते हैं, वहां कभी इन्होंने लोगों के मुद्दे नहीं उठाए, वहां इनको बोलना नहीं आता, वहां इनका गला चोक हो जाता है। ये केवल लोगों को भड़काने का काम करते हैं, ये लोगों के हक में ना कभी थे।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.